secrets of gods में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि काले कुत्ते को रोटी या तो किसी भी प्रकार का अन्न खिलाने से आप लोगों को क्या लाभ होता है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार kala kutta वो bhairav ji ki savari है। भैरव का शाब्दिक अर्थ होता है जो हमारी भय से रक्षा करता है, या तो भय को दूर करता है या तो भरण पोषण करता है, इसको भैरव कहते हैं। भैरव भगवान शिव का ही एक स्वरूप है। हिंदू धर्म में भैरव का वर्णन विशाल आकार के काले वर्ण वाला, हाथ में दंड लिए हुए और काले कुत्ते की सवारी करते हुए बताया गया है। इसलिए kala kutta सीधा भैरव का ही प्रतीक है। दंड देने की प्रवृत्ति के कारण, पापियों को दंड देने की प्रवृत्ति के कारण भैरव को दंड पाणी कह के भी पुकारा गया है। काले कुत्ते को रोटी खिलाने के बहुत सारे फायदे हैं। आपके हर संकट को यह आसानी से दूर कर सकता है। इसलिए हो सके तो एक नियम ले ले आप कि हर रोज कुत्ते को आप रोटी अवश्य खिलाएंगे, इससे बहुत सारे आपको लाभ होते हैं। हिंदू धर्म में कुत्ते को तेज बुद्धि वाला प्राणी माना गया है और कहा गया है कि कुत्ते को खाना खिलाने से भैरव जी प्रसन्न रहते हैं। कुत्ते को अपने पास रखने से और उसका भरण पोषण करने से शास्त्रानुसार व्यक्ति की कभी भी अकाल मृत्यु नहीं होती, यानी कि आकस्मिक मृत्यु के भय को वो दूर करता है। दूसरी एक बात है कि बुरी आत्माएं कभी भी कुत्ते के आसपास नहीं भटकती। कुत्ता अपने मालिक के ऊपर आने वाले हर संकट को अपने ऊपर ले लेता है। और ये भी मान्यता है कि हर एक बुरी घटना के बारे में कुत्ते को पहले से ही पता चल जाता है, इसलिए कई बार वो अपने मालिक को आगाह करता है। हिंदू धर्म में कुत्ते का एक अलग महत्व है। हम लोग उसको भैरव जी के रूप में देखते हैं, खास करके काले कुत्ते को। ज्योतिष में कुत्ते को शनि एवं केतु का प्रतीक माना गया है। तो अगर आप काले कुत्ते को रोटी खिलाते हैं, काले या सफेद कुत्ते को भी, तो भी शनि एवं केतु की अगर दशा है तो वो शांत रहते हैं, दोनों आपके ग्रह शांत रहेंगे। इसलिए अगर आप काले कुत्ते को रोटी खिलाते हैं तो शनि जी भी आपके ऊपर प्रसन्न रहते हैं और जो भी क्रूर ग्रह है वो अपने आप शांत होते हैं और व्यक्ति के उन्नति के नए नए द्वार खुलते हैं।
अगर आप पितरों को तृप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए ये विधान बताया गया है कि आप काले कुत्ते को मीठी रोटी खिलाएं, इससे पितरों की शांति अवश्य होते हैं, पितरों के आशीर्वाद आप लोगों को प्राप्त होते हैं। अगर व्यक्ति की कुंडली में काल सर्प दोष है तो उसको ये सलाह दी जाती है कि वो अपने पास kala kutta रखे, उसका पालन पोषण करे। ये करने से भी काल सर्प दोष भी आपका दूर होता है और जितने भी आपकी कुंडली में क्रूर ग्रह है, जो अशुभ है, वो सभी ग्रह आपके शांत होते हैं। लो लोग कुत्ते को हमेशा अपने पास रखते हैं, खाना खिलाते हैं, उसको तृप्त करते हैं। शास्त्र अनुसार उस व्यक्तियों के ऊपर कम संकट आते हैं और अगर संकट आते भी है तो जल्दी वो दूर हो जाते हैं। तो ये बहुत सारे फायदे हैं कुत्ते को खाना खिलाने के। आप एक नियम ले लें, अगर हो सके तो जो भी आप पहली रोटी खाए उसमें से एक टुकड़ा या तो आधी रोटी गाय की, आधी रोटी काले कुत्ते की या किसी भी कुत्ते की आप निकाल लें और उसको खिलाएं, उसके बाद ही भोजन करें। फिर आप देखें, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपकी कितनी उन्नति प्रगति होती है। ये आप नियम एक बना लें। धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you so much.